हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? अगर आप भी IIT JAM counselling को पार्टिसिपेट कर रहे हैं और आपका कैटेगरी EWS या ओबीसी है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक जरूर वॉच करना। जस्ट फ्रेंड्स, अभी EWS और ओबीसी वाले बच्चों के लिए नई गाइडलाइन इस बार आ गई है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कैटेगरी सर्टिफिकेट की डेट को लेकर। अगर आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल 2023 से पहले का बना हुआ है, अगर आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल 2023 से पहले का बना हुआ है तो स्टूडेंट्स आपको नया EWS category certificate या ओबीसी एनसीएल सर्टिफिकेट बनाना होगा। कब के लिए? फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए, काउंसलिंग के लिए नहीं, फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए। बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर हमारा सितंबर 2022 में बनाया हुआ था, हमारा जुलाई 2022 में बनाया हुआ था, लेकिन वो काउंसलिंग में हमने सबमिट कर दिया, फॉर्म हमारा एक्सेप्ट हो गया। जी हाँ स्टूडेंट्स, अगर आपका 30 मार्च 2022 के बाद का बना हुआ है तो काउंसलिंग में चल जाएगा, आपको सीट भी मिल जाएगा, आपको ऑफर लेटर भी मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपका EWS या ओबीसी का एक साल पुराना है और वो 30 मार्च 2022 के बाद का बना हुआ है तो वो IIT JAM की काउंसलिंग में चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आपका फिजिकल रिपोर्टिंग होगा ना, फिजिकल रिपोर्टिंग का मतलब आप समझ पा रहे होंगे, जिस दिन आप अपने कॉलेज में जाएंगे, अलॉटेड कॉलेज में आप जाएंगे, उस दिन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, उसको ही हम फिजिकल रिपोर्टिंग बोलते हैं, तो उसके लिए आपको नया बनाना होगा। लेकिन जिन बच्चों ने 30 मार्च 2023 के बाद बनाया है, ध्यान से सुने स्टूडेंट्स, कंफ्यूज नहीं होना है। जिन बच्चों ने 30 मार्च 2023 के बाद बनाया है उन बच्चों को बनाने की जरूरत नहीं है, उनका तो नए वाले फाइनेंशियल ईयर में आ गया तो उनको जरूरत नहीं है। जिन बच्चों का फर्स्ट अप्रैल 2023 से पहले का बना हुआ है उनको नया बनाना होगा। और एस सी एस टी वाले बच्चों को भी कंफ्यूज नहीं होना है, एस सी एस टी का जो भी पुराना सर्टिफिकेट है वो चलेगा। ये गाइडलाइंस केवल EWS और ओबीसी वाले बच्चों के लिए थी। I hope कि स्टूडेंट्स ये इन्फॉर्मेशन आपको बेहद पसंद आई होगी।